नमस्कार साथियों, तो आज है 6 सितंबर 2024। बहुत दिनों बाद आज काफ़ी ज़्यादा गिरावट मार्केट में देखने को मिला, जहां पे बहुत सारे क्रूशियल सपोर्ट लेवल को इवन निफ्टी 50 25,000 को भी ब्रेक कर लिया और नीचे आके क्लोजिंग दिया लगभग चौबीस हज़ार आठ सौ बावन पॉइंट पे 1.17% गिरावट के साथ, जो कि पहले से थोड़ा सा एक्सपेक्टेड तो था। इवन इस बात का अलर्ट भी मैं आपको कल रात की साढ़े दस की वीडियो में क्लियरली मेंशन कर दिया था। जिनको डाउट है प्लीज़ एक बार चैनल पे विजिट करके चेकआउट कर लेना। वीडियो की थंबनेल पे भी बड़े-बड़े अक्षर में लिखा था कि गिफ्ट निफ्टी में सडनली गिरावट, ठीक है। और इस वजह से आप सभी इन्वेस्टर्स को मैं बार-बार रिक्वेस्ट करता हूं दोस्तों, इस चैनल पे जो रात साढ़े दस के वीडियो आता है ना, उसको देखना मत भूलना। आज भी आएगा, लगभग 10:40 के आसपास आपको मिल जाएगा। सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रख दीजिए। ओके, क्यों गिरावट हुआ, क्या इसके पीछे का रीज़न है, क्या फैक्ट है, सब कुछ हम डिटेल में बातचीत करेंगे इस वीडियो में। अच्छा, सबसे पहले हम देख लेंगे सेक्टर वाइज कहाँ पे कितना गिरावट हुआ। बैंक निफ्टी से शुरू करेंगे बिकॉज इसका वेटेज बहुत ज़्यादा है और आज बैंक निफ्टी में एक्चुअली काफ़ी ज़्यादा गिरावट हुआ। मतलब अगर हम नॉर्मल जो कारण है उसको अगर हम साइड में भी रखेंगे ना, सेक्टर वाइज देखा जाए बैंक निफ्टी एक बहुत बड़ा पुश किया मार्केट को नीचे की तरफ। जैसे कि आप देख सकते हो आज निफ्टी 50 में गिरावट हुआ 1.17% और बैंक निफ्टी में गिरावट हुआ 1.74%, उससे काफ़ी ज़्यादा। और इसके पीछे जो मेन रीज़न देखिए, जो बड़े बैंक्स हैं, बड़े बैंक्स में आज काफ़ी गिरावट हुआ। अच्छा, इसको छोड़ के बाकी सेक्टर भी फटाफट देख लेते हैं। जैसे कि एफएमसी सेक्टर में कोई बहुत बड़ा गिरावट नहीं हुआ मार्केट की तरह, मतलब वही आधा परसेंट के आसपास। और आईटी सेक्टर में भी लगभग 0.82% की गिरावट था, मतलब निफ्टी 50 से एटलीस्ट कम गिरावट हमें आईटी सेक्टर में देखने को मिला। उसके बाद ऑटो सेक्टर में भी तकरीबन 1% के आसपास आज ड्रॉप हुआ। फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर भी 0.81% नीचे आके क्लोजिंग दिया। फार्मा सेक्टर में भी मामूली सा गिरावट, तो कोई बहुत बड़ा गिरावट नहीं था। एक्चुअली आज की डेट में ना पीएसयू सेक्टर्स में काफ़ी ज़्यादा गिरावट हुआ। मतलब एक तो देखिए बैंक्स में गिरावट हुआ, दूसरा पीएसयू सेक्टर में काफ़ी गिरावट हुआ, चाहे वो पीएसयू बैंक्स हो सकता है, पीएसयू मेटल सेक्टर हो सकता है, डिफेंस से रिले, रेल हो गया, रिन्यूएबल हो गया, पावर हो गया, सारे के सारे जो पीएसयू सेक्टर्स है उसमें काफ़ी गिरावट हुआ। मैं आपको एक बार दिखाता हूँ, ये देखिए पीएस नॉर्मली बैंक निफ्टी अभी हमने देखा लगभग डेढ़ दो परसेंट गिरा, बट पीएसयू बैंक स्पेसिफिकली अगर हम बात करें 2.74% गिरावट हुआ। तो मतलब आज पीएसयू सेक्टर में काफ़ी गिरावट होने के कारण हो सकता है कि आपका पोर्टफोलियो मार्केट से काफ़ी ज़्यादा गिरावट के साथ क्लोजिंग दिया। तो दोस्तों क्या आपके पोर्टफोलियो का स्टेटस है, कितना परसेंट गिरावट हुआ, प्लीज़ कमेंट करके बताइए। अच्छा, अब चलिए फटाफट जो इंपॉर्टेंट कारण है आपके सामने मैं प्रेजेंट करता हूँ जिसकी वजह से एक्चुअली बाजार में आज गिरावट हुआ। तो यहाँ पे पांच रीज़न मेनली मेंशन किया। देखिए कल रात की साढ़े दस की वीडियो अगर आपने देखा, वहाँ पे मैं दिखाया था कि यूएस की जो जॉब डेटा या अनएम्प्लॉयमेंट रेट आउट हुआ था वो काफ़ी हद तक आ, मतलब जो मार्केट का एक्सपेक्टेशन था उसके अकॉर्डिंग देखने को नहीं मिला, आपको पहले से मालूम पड़ गया, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो सबसे पहला कारण मेंशन किया यूएस फेड मीटिंग जो कि होगा आ, इसी महीने पे थर्ड वीक पे, सितंबर की थर्ड वीक पे, ठीक है। तो देखिए बहुत सारे बड़े-बड़े एक्सपर्ट, बड़े-बड़े एनालिस्ट का मानना ये है कि इस बार जो है 25 बीपीएस के आसपास रेट कट हो सकता है। बट मुश्किल ये है, मार्केट को एक्सपेक्टेशन है लगभग मिनिमम मिनिमम 50 बीपीएस मिनिमम या उससे ज़्यादा। तो यहाँ पे देखिए कुछ एनालिस्ट के अकॉर्डिंग मेंशन किया कि अगर 25 बीपीएस के आसपास रेट कट हुआ ना तो उस केस में मार्केट उतना ज़्यादा इंप्रेस नहीं होगा। मार्केट को इंप्रेस करना है तो लगभग 50 से लेके 75 बीपीएस के रेंज पे रेट कट करना पड़ेगा। अब देखिए क्योंकि यूएस की जॉब डेटा थोड़ा वीक हुआ, या आगे देखिए मतलब नेक्स्ट ट्रेडिंग वीक पे यूएस की इन्फ्लेशन रेट आउट होगा, तो ये सारे डेटा अगर ठीक ठाक नहीं गया तो देखिए बहुत सारे एनालिस्ट का ये भी एक्सपेक्टेशन है इस बार रेट कट पॉज भी हो सकता है, मतलब ना भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे भी एक अनसर्टेन पोजीशन हमें देखने को मिला जो कि एफएमसी मीटिंग आगे होगा, तो जिस वजह से मार्केट भी थोड़ा बहुत आप बोल सकते हो कि इन्वेस्टर्स भी थोड़ा सा अंडर कॉन्फिडेंस है, ठीक है। अच्छा, दूसरा पॉइंट मेंशन किया यहाँ पे ओवरबॉट कंडीशन। तो ये बात तो सही है कि बाजार में मतलब खास तौर से इंडियन मार्केट निफ्टी फिफ्टी अगर आप देखेंगे ना, मैं आपको एक बार प्रैक्टिकली दिखाता हूँ। निफ्टी फिफ्टी बात करें पूरा का पूरा अगस्त के महीने पे ही रैली हमें देखने को मिला। यहाँ पे आप देख सकते हो शुरू हुआ था लगभग वही थर्टीन फोर्टीन अगस्त से, उसके बाद देखिए सीधा सीधा एकदम बीच में कहीं पे भी कोई गिरावट नहीं, इसी ट्रेडिंग वीक के सोमवार तक, मंडे तक देखो ऑलमोस्ट मंडे ट्यूसडे तक लगातार रैली हमें देखने को मिला। तो ऑब्वियसली बात है निफ्टी फिफ्टी का पोजीशन जो है एकदम से ओवर बॉट पोजीशन पे पहुंच गया था। और चाहे कोई भी बड़े इंडेक्स हो, कोई बड़े शेयर्स हो, हमेशा के लिए देखो ओवर बॉट पे तो नहीं रह सकता, थोड़ा बहुत करेक्शन होगा। तो ये बेसिकली एक मार्केट का पार्ट है करेक्शन होना, ठीक है। तो ये दूसरा पॉइंट मेंशन किया। अच्छा, तीसरा पॉइंट यहाँ पे मेंशन किया rebound in US dollar rate. जी हाँ, US dollar US bond yield में फिर से सडनली ड्रॉप देखने को मिला। इस बार स्पाइक नहीं हुआ, इस बार ड्रॉप हुआ। याद करके देखिए कल रात में भी आपके साथ में शेयर किया था वो डेटा, ठीक है। तो देखिए सडनली कोई भी चीज़ में स्पाइक हो जाना, ड्रॉप हो जाना, वो बिल्कुल ही अच्छी नहीं है इकोनॉमिकल पॉइंट ऑफ व्यू से। अच्छा, चौथा पॉइंट जो यहाँ पे मेंशन किया यूएस जॉब डेटा, ये दोस्तों आउट हुआ था कल रात को, और ये डेटा मैं आपको कल रात की साढ़े दस की वीडियो में दिखा दिया था, और थोड़ा सा हमने देखा था वीक भी था, ठीक है। अच्छा, पांचवा पॉइंट मेंशन किया यूएस इन्फ्लेशन कंसर्न। तो मार्केट देखिए नेक्स्ट ट्रेडिंग वीक पे आउट होगा यूएस की इन्फ्लेशन डेटा, उसको लेके भी थोड़ा सा बोल सकते हो कि कंसर्निंग है, थोड़ा सा अंडर कॉन्फिडेंस है कि थोड़ा बढ़ सकता है, बिकॉज देखिए जॉब डेटा में इस बार थोड़ा सा वीकनेस था, थोड़ा सा वीक था, जो एक्सपेक्टेशन था उसके अकॉर्डिंग देखने को नहीं मिला। तो यहाँ पे देखिए जॉब डेटा बोलिए, जीडीपी ग्रोथ रेट बोलिए, बहुत कुछ यहाँ पे वेरी कर रहा है कि आगे क्या होगा, ठीक है। अच्छा, उससे से रिलेटेड हम नेक्स्ट न्यूज़ पे चलेंगे। पहले आप देख लीजिए अलग अलग वेबसाइट में भी सेम टू सेम यहाँ पे पॉइंट को मेंशन किया। और आज की डेट पे देखिए एकदम जैसे ही बाजार में गिरावट हुआ, सीधा सीधा देखिए पाँच छः लाख करोड़ एकदम धुएं की तरह गायब हो गया मार्केट से, धुएं की तरह, ठीक है। अच्छा, जैसे कि इस वीडियो की थंबनेल पे मेंशन किया 2008 मतलब 2008 आ, मतलब रिसेशन, रिसेशन से रिलेटेड दोस्तों एक और अपडेट आया। यहाँ पे आप देख सकते हैं आज का अपडेट है छः तारीख का अपडेट, ये देखिए छः तारीख का अपडेट है आपके इन्वेस्टिंग डॉट कॉम की वेबसाइट में। Aluminium fall as weak US data से सेम देखिए यूएस की डेटा के ऊपर चर्चा हो रहा है, ठीक है। US data spark recession fear and hit market sentiment. अब जैसे कि आपको मालूम होगा कि देखिए भारत में कुछ नहीं होगा, क्योंकि भारत के आज की डेट में इकोनॉमिकल कंडीशन जो है या बैंक स्टेबिलिटी वो एकदम परफेक्ट है, स्ट्रांग है।
प्रॉब्लम ये है कि देखिए भारत यूएस के साथ व्यापार तो करता है ना, इवन यूएस के साथ देखिए रशिया का कितने भी कट्टर दुश्मन हो जाए या चाइना का कितने भी कट्टर दुश्मन हो जाए, व्यापारिक मुद्दों पे दोस्तों एकदम फ्रेंडली है। व्यापारिक मुद्दों पे जियोपॉलिटिकल अलग बात है, बट व्यापारिक मुद्दों पे मैं बात कर रहा हूँ, जैसे भारत और चाइना के भीतर बॉर्डर डिस्प्यूट हो सकता है, बट व्यापारिक मुद्दों पे सबसे बड़ा बिजनेस पार्टनर है चाइना भारत का, ठीक है, ये तो आपको अच्छे से मालूम होगा। सेम देखिए अगर यूएस में अगर कुछ भी उल्टा मतलब यहाँ पे कोई खराब हुआ, कोई डेटा अच्छा हुआ, इंपैक्ट आपको इंडियन मार्केट में भी थोड़ा देखने को मिलेगा। हो सकता है कि उतना ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा जितना यूएस में होगा, बट थोड़ा तो आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे देखिए जो मेंशन किया आर्टिकल्स में, आप पहले पढ़ लीजिए। ये देखिए aluminium price settled down by 0.16% यहाँ पे as weak US manufacturing and labour market data spark renewed concern about the potential recession. Clearly देखिए यहाँ पे मेंशन किया रिसेशन वर्ड को, मंदी, ठीक है। However, downside pressure remained limit as the aluminum market entered its traditional peak demand session with uh, consumption gradually recovering, ठीक है। तो कहीं ना कहीं देखा जाए रिसेशन का भी एक फिर से फियर बन चुका है यूएस के अंदर, यहाँ पे भारत की बात नहीं हो रहा है, ठीक है। तो यूएस में देखिए अगर कुछ भी अच्छा बुरा होता है, ऑब्वियसली बात है कि नेक्स्ट डे इंडियन मार्केट में भी उसका इंपैक्ट आपको देखने को इक्वली मिलता है, खासतौर से IT companies में। अच्छा, अब चलिए देख लेते हैं क्या भारत के अंदर ही गिरावट हुआ या भारत के आस पड़ोस में जितने भी देश है वहाँ पे भी गिरावट हुआ। जैसे कि जापानीज मार्केट की बात करें, यहाँ पे भी देखिए लगभग एक परसेंट आधा परसेंट के आसपास कमजोरी था, ठीक है, ऐसा नहीं कि भारत में था। अच्छा, चाइना की मार्केट भी आप देख सकते हो, चाहे शंघाई की बात करें, शेनचेन की बात करें, गिरावट दोस्तों यहाँ पे भी देखने को मिला। हांगकांग की मार्केट थोड़ा सा फ्लैट था, इसमें कोई बहुत बड़ा गिरावट नहीं हुआ। साउथ कोरियन कॉस्पी वगैरह, इसमें भी आज भारतीय बाजार की तरह कहीं दो परसेंट, कहीं एक परसेंट, कहीं डेढ़ परसेंट की गिरावट देखने को मिला। इंडियन मार्केट तो आज लगभग एक परसेंट से ज़्यादा गिरा। ताइवान की बाजार में दोस्तों आज काफ़ी अच्छा रैली देखने को मिला for some reason. Even Australian market में भी थोड़ा सा हमें पॉजिटिव में, अ, क्लोजिंग देखने को मिला। ये खचरा की मार्केट आज एकदम फ्लैट था। न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड की बाजार आधा परसेंट गिरावट। मलेशियन मार्केट में भी आधा परसेंट ज़्यादा गिरावट था। आईडी यहाँ पे आप देख सकते हो, सिंगापुर देख सकते हो, थाईलैंड देख सकते हो। थाईलैंड में आज काफ़ी अच्छा मूवमेंट था। वियतनाम में वॉलेटाइल था, बाकी ये उतना ज़रूरत नहीं है। ओके, तो दोस्तों देखिए कल रात में एक्चुअली यूएस मार्केट में डॉ जोन्स आधा परसेंट गिरावट में क्लोजिंग दिया था। अब नैस्डैक में कोई गिरावट नहीं था। प्रॉब्लम ये था कि आज सुबह सुबह, जो कि अक्सर मैं आपको कहता हूँ ना कि रात की साढ़े दस के वीडियो में कि देखिए भारतीय बाजार ओपन होने से काफ़ी पहले एकदम अर्ली मॉर्निंग पे डॉ जोन्स की फ्यूचर, नैस्डैक की फ्यूचर ओपन हो जाता है। सिंपल एक बार ट्रैक कर लेना जस्ट, ताकि आपको ग्लोबल सेंटीमेंट के बारे में अंदाज़ा मिल जाए। और यहाँ पे आप देख सकते हो डॉ जोन्स की फ्यूचर अभी ये देखिए कितना बजा है यूएस में, छः बज के अड़तीस मिनट सुबह, एकदम early morning, zero point four zero percent नीचे। रुक जाइए, अभी नैस्डैक का देखिए एक मिनट, ये देखिए नैस्डैक का, नैस्डैक का पोजीशन कहाँ पे 1.08% नीचे, नैस्डैक की फ्यूचर, not Nasdaq, Nasdaq की फ्यूचर, ठीक है। एट द सेम टाइम एक परसेंट ज़्यादा गिरावट, ठीक है। तो क्या होगा वो तो आज रात में मालूम पड़ेगा, तो डोंट वरी, मैं आपको आज रात की साढ़े दस के वीडियो में सारे डेटा सारे अपडेट दे दूंगा। सिंपल चैनल के साथ जुड़े रहिए और देखना वो वीडियो लगभग दस चालीस के आसपास मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो होपफुली दोस्तों क्लियर हो चुका है कि क्यों गिरावट हुआ।
बट देखिए अभी एक ही मैं आप सभी को रिक्वेस्ट करूंगा, एक ही रिक्वेस्ट करूंगा, खास करके आप अगर इस फील्ड में नया हो, बिगिनर्स हो, देखिए मार्केट में हमेशा तेज़ी नहीं होगा, तेज़ी मार्केट का एक पार्ट है, उसके बाद गिरावट भी होगा, ये भी मार्केट का ही एक पार्ट है, कंसोलिडेशन भी मार्केट के एक पार्ट है। ये हर एक पार्ट को आप एडप्ट जितना जल्दी कर लेंगे, जितना रियलिटी को आप एक्सेप्ट करेंगे, उतना ही मार्केट आपके लिए आसान बन जाएगा। क्लियर हो चुका है? देखिए प्रॉब्लम क्या होता है, देखिए यहाँ पे आज की डेट में ना, ना आपके पोर्टफोलियो अकेले गिरा, भारत की जो भारत की जो नंबर वन इन्वेस्टर्स है उनकी पोर्टफोलियो भी गिरा, मेरा भी गिरा, आपका भी गिरा, जितने भी व्यूअर्स है सारे ऑलमोस्ट 99% जो इन्वेस्टर्स की पोर्टफोलियो आज गिरावट में ही क्लोजिंग दिया। तो जिस वजह से मैं कहता हूँ देखिए ये आपके साथ अकेले नहीं हो रहा है, हर एक इन्वेस्टर्स के साथ हो रहा है और ये मार्केट का पार्ट है, ठीक है, इसको आपको एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा। लोगों की गलत एक्सपेक्टेशन है उनको एक्चुअली फंसाता है। मैं बार बार आपको कहता हूँ देखिए यहाँ पे एक ऐसा फील्ड है, यहाँ पे इवन कोई भी फील्ड में कोई गारंटी नहीं है, है ना। इस जीवन पे डेथ यानी मृत्यु को छोड़ के किसी भी फील्ड में कोई भी चीज़ में कोई गारंटी नहीं है, सब कुछ अनसर्टेन है। बस हाँ, थोड़ा सा आपको जो रियलिटी है उसको ऊपर बेस करके समझने की ज़रूरत है। बाकी दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो जो टॉप थ्री है, टॉप थ्री वेटेज, जैसे कि H D F C bank की शेयर थोड़ा सा नीचे की क्लोजिंग है, रिलायंस में आज काफ़ी गिरावट हुआ, इवन बहुत सारे क्रूशियल लेवल रिलायंस भी ब्रेक किया, आईसीआईसीआई बैंक भी आज काफ़ी नीचे आके क्लोजिंग दिया दो परसेंट से ज़्यादा। और Infosys की बात करें यहाँ पे भी इवन IT sector में भी काफ़ी गिरावट, ऑटो सेक्टर में भी काफ़ी गिरावट हुआ है। अच्छा, जैसे कि पीएसयू सेक्टर में तो आज पूरा धज्जियाँ उड़ा दिया है ना, रेलवे सेक्टर, आईआरएफसी बहुत सारे लेवल्स को ब्रेक किया। खैर ये देखिए पार्ट है, मैं, मैं बार बार आपको कहता हूँ कि फ्रस्ट्रेट मत होना, ठीक है, क्योंकि मार्केट में अगर आप फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे, पैनिक क्रिएट मतलब ये इस टाइप की पैनिक वाली सिचुएशन पे, तो वैसे ही देखिए सब खत्म हो जाएगा, ठीक है। जो लोग ऑड में खेलना जानते हैं, ऑड सिचुएशन को मैनेज करना जानते हैं, वही आगे बढ़ेगा। मार्केट में भी वो रूल लागू होता है, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट। बस ऑड सिचुएशन को मैनेज कीजिए, ठीक है। अच्छा, डिफेंस सेक्टर में भी आज काफ़ी गिरावट हुआ, चाहे मझगांव डॉक से लेके बेल हो गया, पावर सेक्टर में भी गिरावट हुआ। ये देखिए आपके पीएसयू बैंकिंग सेक्टर यहाँ पे भी काफ़ी गिरावट हुआ, चाहे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की बात करें, बैंक ऑफ बड़ौदा की बात करें, पीएनबी की बात करें, गिरावट दोस्तों आज बम्पर हमें देखने को मिला चारों तरफ। इवन प्राइवेट सेक्टर में भी आप देख सकते हो डिक्सन टेक्नोलॉजी की शेयर ढाई परसेंट नीचे आके क्लोजिंग दिया। वोडाफोन आइडिया बहुत ही रिस्की शेयर, ग्यारह परसेंट आज क्रैश हुआ फॉर सम रीजन, आगे चलेंगे इसके ऊपर। बट हाँ, कुछ कुछ शेयर में आज थोड़ा सा तेज़ी भी था, जैसे कि जोमेटो की शेयर दो परसेंट ऊपर आके क्लोजिंग दिया, जैसे कि आपका प्रीमियम एनर्जीज लिमिटेड रिसेंटली बाजार में लिस्ट हुआ, साढ़े नौ दस परसेंट ऊपर आके क्लोजिंग दिया। बाकी दोस्तों कोई और टॉपिक के बारे में, कोई शेयर के बारे में जानना है, पूछना है मेरे से, प्लीज़ कमेंट करके बताइए। और आगे भी दोस्तों बहुत सारे इंपॉर्टेंट वीडियो आएगा उसी से रिलेटेड, देखते जाइए, चैनल के साथ जुड़े रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।